हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Teachers Express में। मैं पूजा शाह आप लोगों के सामने वीडियो लाई हूँ, जिस वीडियो में मैं आप लोगों को संपूर्ण बिहार 7th Phase नियमावली के बारे में एक एक चीज डिटेल्स में मैं डिटेल में आपको बताऊँगी। तो जैसा कि आपके सामने लिखा है कि बिहार 7th Phase नियमावली, मतलब कि ये जो बिहार की जो 7th Phase की जो वैकेंसी आ कल जो मोहर लग चुकी है, जो आ रही है, उसके बारे में मैं आपको फुल डिटेल में सारी चीजें बताऊँगी, ठीक है। चलिए, तो मैं आप लोगों को फुल डिटेल में सारी चीजें बताऊँगी। जैसा कि पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट ये आप लोगों को बताना है कि ये जो एग्जाम है ये आपका मेरिट बेस्ड पे नहीं होगा। क्या होगा? मेरिट बेस पे नहीं होगा, आपका ये एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, प्रॉपर एग्जाम होगा। एग्जाम होने के बाद जो जो बच्चे क्वालिफाई करेंगे फिर मेरिट लिस्ट बनेगी, उसके बाद सिलेक्शन होगा। तो अब ये मेरिट पे सिलेक्शन नहीं होगा, तो इसमें आप लोगों का प्रॉपर तरीके से एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा। तो ये चीज आपको क्लियर हो जानी चाहिए कि अब मेरिट बेस पे नहीं है, तो आप लोगों को जम के तैयारी करनी है। अब आते हैं, देखिए अब जैसा कि इसमें लिखा है 2.25 लाख प्राइमरी प्लस जूनियर, मतलब कि ये, ये जो इतनी भर्ती है वो प्लस प्राइमरी की भी और जूनियर की दोनों है। और 40 से पचास हजार, 40 या पचास हजार हमारी ग्रेड थर्ड और फोर्थ की है, जिसमें 9, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ की होगी, ठीक है। इसमें आपका फर्स्ट टू प्राइमरी में हमारा हो जाता है फर्स्ट टू फिफ्थ, और सेकेंडरी में हमारा हो जाता है सिक्स टू एट्थ, ठीक है। तो ये चीजें आपको क्लियर होगी। पहली तो बात, आपको मेरिट पे नहीं होना, एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा और इतनी लाख वैकेंसी है जिसमें प्राइमरी जूनियर दोनों है, और 40 और पचास हजार हमारी वैकेंसी ग्रेड थर्ड और फोर्थ में भी है। I hope ये चीजें क्लियर होगी। चलिए अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि इसमें कौन-कौन एग्जाम दे सकता है, कौन नहीं दे सकता है। जिन्होंने भी टेट क्वालिफाई किया, टेट में हमारा सी टेट हो गया, और जो बी टेट, बिहार टेट, जिन्होंने भी सी टेट और बिहार टेट निकाला है वो इस एग्जाम को देने के लिए एलिजिबल होंगे। और आपको जैसा कि पता है कि ठीक है, जैसा कि आपको पता है कि मार्क्स की नीड क्या है, सीटेट में कितने लाने होते हैं और बिहार टेट में कितने लाते लाने होते हैं, तो हम एलिजिबल है। तो जिन बच्चों का सीटेट और बिहार टेट क्वालिफाई है वो इस पेपर को देने के लिए एलिजिबल होंगे, वो इस पेपर को दे पाएँगे। चलिए अब आते हैं नागरिक। अब जिसका डोमिसाइल बिहार का होगा वो, वो तो डालेंगे ही डालेंगे, वो तो एलिजिबल है ही, और अदर स्टेट वाले भी एलिजिबल है, बस उनको कंडक्ट किया जाएगा। वो जो भी 90 लाएँगे, 90 मार्क्स होंगे सीटेट में, 90 प्लस आएँगे तो वो भी एलिजिबल हो जाएँगे बिहार टेट के एग्जाम बिहार 7th Phase की भर्ती में वो भी एलिजिबल हो जाएँगे। I hope ये चीजें क्लियर होगी। चलिए अब मैं और आप लोगों को बताती हूँ, नागरिकता हो गई। अब आपको आरक्षित सीट, अब देखिए जैसा कि क्या होगा, 50% महिलाओं की सीटें रिजर्व होगी, ठीक है, 50% महिलाओं की जो सीटें होगी वो रिजर्व होगी। अगर 50% महिलाएँ फिल नहीं कर पाई, वैकेंसी नहीं हो पाई, तो उसको वहीं रोक दिया जाएगा, पर उस महिला की वैकेंसी में पुरुषों का, मेल का सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। ये बात मैं आपको क्लियर कर दे रही हूँ। अब देखिए आपकी कम से कम उम्र कितनी होनी चाहिए, आयु कितनी होनी चाहिए, तो अगर हम प्राइमरी की बात कर लेते हैं तो 18 वर्ष होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए? अगर मैं प्राइमरी की बात कर लूं तो 18 वर्ष होनी चाहिए, और अगर सेकेंडरी की बात कर ले तो 21 वर्ष हमारी आयु होनी चाहिए, तो हम इस एग्जाम को फिल करने के लिए एलिजिबल है। पहली कंडीशन ये फुलफिल होनी चाहिए कि आपका टेट और बिहार टेट क्वालिफाई हो, और साथ में आप लोगों की उम्र भी इतनी होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए, अब इसका मैं आप लोगों को सिलेबस बताऊँगी कि इसका सिलेबस एक्चुअल में सिलेबस कितना है। तो सिलेबस जो है एग्जाम का आपको पता होगा, आप लोग ने यूपी टेट, यूपी टेट में जो दिए हैं उतने कम CTET में 5 सब्जेक्ट जो आते हैं वो उतने सब्जेक्ट इसमें नहीं है, इसमें सारी चीजें आ जाएगी। तो मैं आप लोगों को सिलेबस भी बताऊँगी कि सिलेबस में क्या-क्या आएगा। अगर मैं सिलेबस की बात कर लेती हूँ तो मैं आपके सामने यहाँ पे सिलेबस लिख के बताती हूँ। ओ शिट, ठीक है, अगर मैं सिलेबस की बात कर लेती हूँ, आपसे सिलेबस की बात कर ले रही हूँ। सिलेबस में क्या-क्या होगा देखिए, आपका मैथ्स होगा, हिंदी, इंग्लिश, कंप्यूटर, रीजनिंग, रीजनिंग और जीएस ले लेते हैं। जीएस में हमारी सारी चीजें आ जाएगी, करंट अफेयर्स आ जाएँगे, ईवीएस आ जाएगी जो कि मैं इन्वायरमेंटल पढ़ाती हूँ आप लोगों को, ईवीएस आ जाएगा, सिविक्स आ जाएगा और ज्योग्राफी आ जाएगा। इसमें हमारे सारे, मतलब ये आपका प्रॉपर, आप लोग ने जैसे कि सुपर टेट के बारे में सुना होगा, जितने सब्जेक्ट सुपर टेट में आते हैं सेम 80% मान लीजिए कि ये सुपर टेट जैसा एग्जाम है, सेम 80% मिलता जुलता सुपर टेट जैसा एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा। और अगर अटेम्प्ट की बात कर लिया जाए तो कितनी बार पेपर को इस किस, कितनी बार हम अटेम्प्ट कर सकते हैं, तो अटेम्प्ट की जो वो है, आप जिन्होंने भी तीन बार, आप तीन तीन बार अटेम्प्ट कर सकते हैं, थ्री बार से ज्यादा नहीं कर सकते हैं। जिन्होंने सिक्स फेज सिक्स फेज में फिल फॉर्म फिल किया होगा तो वो सिर्फ दो भी दो बार ही और दे पाएंगे, उसके बाद वो नहीं दे पाएंगे। तो थ्री अटेम्प्ट ही दिया गया है कि आप तीन से ज्यादा अटेम्प्ट नहीं ले सकते हैं। और आ जाता है प्रमोशन। जैसे आपको अब बताती हूँ कि प्रमोशन कैसे होता है कि जैसे कि प्राइमरी टीचर है तो वो पाँच साल छह साल के लिए काम करते रहे करते रहे, तो जब वो एक्सपीरियंस्ड हो जाते हैं तो उन्हीं को क्या करते हैं कि प्राइमरी से लेके फिर प्राइमरी वाले टीचर को क्या करते हैं, जूनियर में शिफ्ट कर देते हैं। ठीक है, तो प्राइमरी वाले को, प्राइमरी वाले टीचर्स को जूनियर में शिफ्ट कर देते हैं। तो सबसे बढ़िया, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को ये बताने बताना है चाहती हूँ कि ये एग्जाम मेरिट बेस पे नहीं है, और मेरिट बेस पे नहीं है that means ये एग्जाम बढ़िया एग्जाम आएगा, आप लोगों को बढ़िया तरीके से तैयारी करनी है। तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, Teachers Express के साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पे हम लोग यूट्यूब पे हर एक सब्जेक्ट के प्रॉपर टॉपिक्स एमसीक्यूज भी करवाएंगे और प्रॉपर आप लोगों को सिलेबस भी कवर यहाँ पे करवाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। चलिए आज के लिए यही हमारी इंफॉर्मेशन थी जो कि मैंने आप लोगों को बताई। फिर मिलती हूँ नई अपडेट के साथ। बाय।